जय सिया राम दोस्तों, मैं अपने चैनल पर आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूँ। तो ये जो आप देख रहे हो, ये थाई एप्पल बेरी का फार्म है, जो अपने खेत में लगाया गया है। 2019 में लगाया था। अब की बार जो प्लांट है वो काफ़ी बड़े हो गए। पंद्रह फीट के करीब इनकी जो ऊंचाई है वो चली गई थी। ये एंटीबर्ड नेट भी लगाए है हमने। अब कुछ दोस्त बोले हैं कि इससे पक्षियों को नुकसान हो रहा है या फंस जाती है इसमें तो ऐसी कोई बात नहीं है। ये जो नेट है एंटीबर्ड, वो एक इंची डिब्बी में लगाया गया है तो इसमें कोई भी पक्षी है वो अंदर नहीं फंसता है इसके। ये कुछ कॉस्टली ज़रूर होता है, पर इसी को ध्यान में रख कर ये एंटीबर्ड नेट हमने लगाया था। और ये जो बीच में आप देख रहे हो प्लांट, यहाँ पर किसी प्रकार का कोई नेट नहीं लगाया गया है। ये जो देख रहे हो आप, धुंध आई हुई है सुबह सुबह। ये जो एंटीबर्ड नेट है वो यहाँ से काफ़ी दूर है, देख सकते हो आप, चारों तरफ़ लगाया गया है। और बीच में ये जो है वो बहुत सारे पौधे है वो ऐसे ही छोड़े गए यहाँ पर, इन पे किसी प्रकार का कोई जाल नहीं लगाया गया है। तो अब जो आपने थंबनेल में एक देखा था, तो वो मैंने कल ही बनाया था, जो काफ़ी बेर है वो टूट गए थे, जो नेट लगाया था और इनके बीच में जगह भी बनाई थी इस प्रकार। ये जो डंडियाँ लगा लगा के ये देख सकते हो आप, ये बीच में ये डंडी लगाई गई है यहाँ पर, और ये इस प्रकार डंडियाँ लगाकर कुछ जगह बनाई थी ताकि इनके बीच में जा सके। तो जो कलम ये थंबनेल पे आपने देखा था वो ये रहा दोस्तों, ये मैंने कल फ्रूट से बनाया था। कैसा लग रहा है बताना ज़रूर। ये देख सकते हो आप बेर है, और ये साइज भी देख सकते हो आप, बेर का काफ़ी बड़ा साइज हो गया है। ये कुछ इस साइड भी पड़े हैं, ये देखो इतने बड़े बड़े भी हैं, बहुत सारे बेर है वो। ये बनाया था कल, ऐसे ही आ गया था मन में तो बना दिया। ये खेत में एक मकान भी बनाया गया है रहने के लिए, क्योंकि खेत काफ़ी दूर है गांव से, तो यहाँ पर बरसात आंधी कुछ मौसम ख़राब हो जाए तो मकान है वो काम देता है खेत में। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा लाइक कमेंट करके ज़रूर बताएं, वीडियो को शेयर भी करें, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस पे खेतीबाड़ी से संबंधित और अन्य वीडियो भी आपको जल्दी मिलने शुरू हो जाएंगे। तब तक के लिए जय सिया राम।